हेलो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Alloys. तो सबसे पहले देखते हैं एलॉय क्या होता है। Alloy is the solution of two, two solids and it is a homogeneous mixture of two metal और मेटल एंड नॉन मेटल्स। और एलॉय की जो बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट होती है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होती है Alloys की। और Alloys का रेजिस्टेंस जो होता है वो रेजिस्टेंट टू कोरोजन होता है, इसमें कोरोजन ईजीली नहीं होता। जितने भी Alloys होते हैं, alloy are the mixture of metals and they resist to the corrosion. तो हम इसमें, इस लेक्चर में देखेंगे different type of the Alloys, जो कि हमने लिस्ट नीचे बनाई है, उसको वन बाई वन हम लोग देखते हैं। तो ब्रास जो होता है कॉपर सेवेंटी परसेंट और जिंक थर्टी परसेंट के मिक्सचर को ही हम लोग ब्रॉन्ज बोला जाता है। Bronze copper seventy percent, tin twenty percent, nickel ten percent को हम लोग ब्रॉन्ज मेटल बोलते हैं। मुंज मेटल बोलते हैं copper sixty percent, zinc forty percent को। डच मेटल बोलते हैं कॉपर एटी फाइव परसेंट और जिंक जो होता है फिफ्टीन परसेंट होता है। German metal copper fifty percent, zinc thirty percent और निकल ट्वेंटी परसेंट के मिक्सचर को ही हम लोग जर्मन सिल्वर बोलते हैं। स्टेनलेस स्टील जो होता है मिक्सचर होता है तीन मेटल्स का, आयरन, क्रोमियम और निकल का। गन मेटल जो होता है कॉपर, जिंक, टिन और लेड का ये मिक्सचर होता है गन मेटल। डेल्टा मेटल जो होता है वो कॉपर, जिंक और आयरन का मिक्सचर होता है डेल्टा मेटल। मोनल मेटल जो होता है कॉपर और निकल के मिक्सचर को मोनल मेटल कहा जाता है, जो कि कई बार पूछा एग्जाम में है। रोज मेटल टिन, लेड और बिस्मिथ के मिक्सचर को बोलता है रोज मेटल। सोल्डर मेटल बोलते हैं टिन और लेड को बोला जाता है। मैग्नेलियम बोला जाता है मैग्नीशियम और एल्युमिनियम के मिक्सचर को मैग्नेलियम बोला जाता है। ड्यूरेलुमिन बोलते हैं मैग्नीज, मैग्नीशियम, कॉपर और एल्युमिनियम के चार, चार मेटल्स के मिक्सचर को ही ड्यूरेलुमिन बोला जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा एलॉय होता है। टाइप मेटल जो होता है एंटीमनी, टिन और लेड के मिक्सचर को टाइप मेटल बोलता है। Bell metal copper eighty percent, tin twenty percent के मिक्सचर को बोला जाता है बेल मेटल बोलते हैं। रोल्ड गोल्ड बोलते हैं कॉपर और एल्युमिनियम को, जो कि कई बार पूछा गया है। नाइक्रोम जो होता है निकिल, आयरन और क्रोमियम के मिक्सचर को नाइक्रोम बोला जाता है। और लास्ट है कॉन्स्टेंट टेन जो होता है वो कॉपर, निकल, मैग्नीशियम और कोक या कार्बन के मिक्सचर को हम लोग यहाँ पे कॉन्स्टेंट टेन मेटल एलॉय बोला जाता है।